नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। हरियाणा पुलिस की जो हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है उस सीरीज में ये ग्यारहवां भाग आज आ रहा है प्राचीन भारत का। TOP-500 इसके अंदर हम क्वेश्चन करवाएंगे और ये सीरीज तब तक कंटिन्यू रखी जाएगी जब तक कि हरियाणा पुलिस का CONSTABLE का एग्ज़ाम लिखित परीक्षा नहीं हो जाती। और इस सीरीज के अंदर हम TOP-500 हर को हर सब्जेक्ट के क्वेश्चन करवाएंगे, जैसे कि हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, कंप्यूटर हो गया, साइंस हो गया। जितने भी सब्जेक्ट हरियाणा पुलिस के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिए गए हैं उन सभी सब्जेक्ट्स के TOP-500 हम यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करवा रहे हैं। और जो ये सीरीज़ है 1 मार्च से इस सीरीज़ का जो शुभारंभ है वो किया गया था और इस सीरीज़ को अंत तक आप ज़रूर देखिएगा। डेफिनेटली आपको इस इससे बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर जितना टू the point आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी होना चाहिए उतनी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है। जितने भी टोटल फैक्चुअल डाटा है उतना आपके आगे यहाँ पे परोसा जा रहा है। तो आप इस वीडियो सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। अभी हाल ही में आज आरपीएफ का नोटिफिकेशन भी आ गया है, आरपीएफ का CONSTABLE और सब इंस्पेक्टर का नोटिफिकेशन आ गया है, तो वो नोटिफिकेशन आप ज़रूर फिल कीजिएगा। अगर आपकी एज है, CONSTABLE के लिए 18 से 28 साल एज रखी गई है और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है 10वीं पास हर बच्चा अप्लाई कर पाएगा। और जो SI की पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है आरपीएफ के अंदर, उसकी जो पोस्ट है उसके लिए ग्रेजुएशन पास मांगी गई है और उसमें भी एज 20 से 28 साल एज रखी गई है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो उसका फॉर्म ज़रूर फिल कीजिएगा। अप्रैल में उसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। आज एक शॉर्ट नोटिस जारा गया है, तो उसमें भी इंडिया जीके का काफ़ी मेन रोल रहने वाला है। तकरीबन 35-40 क्वेश्चन उसके अंदर जो इंडिया जीके के हैं वो पूछे जाएंगे। तो इंडिया जीके की तैयारी आप पूरी यहाँ से कर सकते हैं, इस वीडियो सीरीज़ से कर सकते हैं। इतना आपको करवा दिया जाएगा कि इंडिया जीके से आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, एक अच्छी खासी जानकारी आपके पास हो जाएगी। तो अगर आप किसी भी एग्ज़ाम, वैसे तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंडिया जीके पूछी जाती है, तो आप डेफिनेटली इस सीरीज़ को देखिएगा, चाहे वो टीचर से संबंधित पोस्ट हो या फिर क्लर्क से संबंधित पोस्ट हो या फिर इवन पीसीएस तक के एग्ज़ाम में ये वीडियो सीरीज आपके काम आने वाली है। और अभी रिसेंटली ये जो सीरीज फ्रेम की गई है स्पेशली हरियाणा पुलिस CONSTABLE के लिए फ्रेम की गई है, बट मैं स्पेशली रिकमेंडेड करूँगा जिन बच्चों ने यूपी पुलिस CONSTABLE का फॉर्म भरा है, आरपीएफ का फॉर्म फिलअप करने वाले हैं या फिर हरियाणा पुलिस CONSTABLE का फॉर्म फिलअप किया है, तो ये तीन नोटिफिकेशन वाले बच्चे तो इस वीडियो सीरीज को ज़रूर देखिएगा और अंत से अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो ये आज हम 11वां पार्ट यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, 11वां भाग एंशिएंट हिस्ट्री का। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। और साथ में आप इसमें जो 25 क्वेश्चन कराएंगे तो अंत में आप कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि 25 क्वेश्चनों में से आप कितने क्वेश्चन ठीक कर पा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं।
सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे प्राचीन भारत का इतिहास ग्यारहवां पार्ट है। पहला क्वेश्चन को यहाँ पे देख लेते हैं, जैन धर्म के ग्रंथ स्यादवाद मंजरी की रचना किसने की थी? तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है, जो स्यादवाद ग्रंथ है, मतलब जो स्यादवाद मंजरी ग्रंथ है, ये किस धर्म से रिलेटेड है? तो ये जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ है। और ये किसने लिखा था, किसके द्वारा इसकी रचना की गई थी? तो आइए ऑप्शनों को देख लेते हैं। स्वयं प्रभु के द्वारा लिखा गया था, मल्ली सेन के द्वारा लिखा गया था, पुष्पदंत के द्वारा लिखा गया था, या फिर आचार्य हेमचंद्र जी के द्वारा लिखा गया था। तो जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये मल्ली सेन जी के द्वारा लिखा गया था। जैन धर्म का जो स्यादवाद मंजरी ग्रंथ था, तो ये किसके द्वारा लिखा गया था? मल्ली सेन जी के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया जैन धर्म के ग्रंथ द्रव्य संग्रह की रचना किसके द्वारा की गई है, ये पूछा गया है। जो द्रव्य संग्रह है ग्रंथ है, ये भी जैन धर्म से संबंधित है और इसकी रचना किसके द्वारा की गई है? स्वयं प्रभु के द्वारा की गई है, नेमीचंद्र जी के द्वारा की गई है, भद्रबाहु के द्वारा की गई है, या फिर सोम प्रभु के द्वारा की गई है। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये नेमीचंद्र जी के द्वारा की गई है, जो जैन धर्म का ग्रंथ है द्रव्य संग्रह, जो इसकी रचना है वो की गई है नेमीचंद्र जी के द्वारा की गई है। तो आइए थोड़ा सा इसके बारे में हम जान लेते हैं। द्रव्य संग्रह मतलब द्रव्यों का संग्रह, और इस जो ये संग्रह है द्रव्य संग्रह है, ये एक जैन ग्रंथ है और इसको कब लिखा गया था? नौवीं से दसवीं सदी के बीच में इसको लिखा गया था और ये एक सौर श्रेणी प्राकृतिक में लिखा गया ग्रंथ है, आचार्य नेमीचंद्र द्वारा लिखा गया है। और इसके अंदर, इस ग्रंथ के अंदर, द्रव्य संग्रह ग्रंथ के अंदर कुल अट्ठावन गाथाएं वर्णित हैं। अट्ठावन गाथाएं इसके अंदर लिखी गई है और इनमें छह द्रव्यों का वर्णन है। तो इतनी जानकारी आपको द्रव्य संग्रह के बारे में याद रखनी है। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नेमीचंद्र हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री को यहाँ से हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया है जैन धर्म के ग्रंथ में न्यायावतार की रचना किसके ने, किसने की थी या फिर किसके द्वारा की गई थी? तो जैन धर्म का जो ग्रंथ है वो है न्यायावतार, तो इसकी रचना किसने की थी? सोम प्रभु ने की थी, सिद्धसेन दिवाकर ने की थी, सूरी जी ने की थी, या फिर पुष्पदंत जी के द्वारा की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो जैन धर्म के ग्रंथ है न्यायावतार, तो इसकी रचना की गई थी सिद्धसेन दिवाकर जी के द्वारा की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर पर। तो क्वेश्चन नंबर फोर को यहाँ पे हम रीड कर लेंगे एक बार। जैन साहित्य में किसे जैन मत का संरक्षक बताया गया है? जो जैन साहित्य है उसमें किसे जैन मत का जो संरक्षक है वो बताया गया है? क्या संप्रीति को बताया गया है, स्थूलभद्र को बताया गया है, भद्रबाहु को बताया गया है, या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को बताया गया है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो ये संप्रीति को बताया गया है जैन साहित्य में जैन मत का संरक्षक बताया गया है संप्रीति को। तो आइए थोड़ा सा इसके बारे में हम जान लेते हैं।
जो ये संप्रीति राजा होते थे ये किस सम, किस राजवंश से संबंधित संबंधित होते थे, इतना आपको पता होना चाहिए। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है जो संप्रीति राजा होते थे ये किस राजवंश से संबंधित होते थे। तो ये जो राजा थे ये मौर्य राजवंश से संबंधित होते थे और वो जो अपने जो उसके चचेरे भाई थे दशरथ थे, उनके बाद वो राजा बने थे। और उन्होंने उनका जो कार्यकाल था वो 216 से 207 ईस्वी तक उन्होंने राज किया था, मतलब राज्य संभाला था, राजगद्दी पर बैठे थे 216 से 207 ईस्वी तक। मौर्य साम्राज्य के वो पांचवें राजा थे। इतना आपको यहाँ पे संप्रीति राजा के बारे में याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया किसे जैन धर्म का महान संरक्षक कहा गया है। तो इसमें देख लेते हैं कि जैन धर्म का जो महान संरक्षक है वो किसे कहा गया है। तो आइए ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, खारवेल को कहा गया है। ऑप्शन नंबर बी को यहाँ पे देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर बी में क्या कहा गया है, चंद्रगुप्त मौर्य को कहा गया है, अशोक को कहा गया है, या फिर इनमें से किसी को नहीं कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये खारवेल को कहा गया है जो महान संरक्षक थे। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का। जो जैन धर्म का महान संरक्षक किसे कहा गया है वो खारवेल को कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के ऊपर हम थोड़ा सा हम जानकारी ले लेते हैं इसके अंदर। तो जो ये खारवेल थे ये कहाँ के राजा थे, इतना आपको याद रखना है। तो कलिंग का जो चेदी शासक था उसका नाम खारवेल था, मतलब कलिंग का जो शासक था ये खारवेल, वो कलिंग कलिंग के राजा थे ये, इतना आपको ये याद रखना है। कलिंग का चेदी शासक तो हुआ खारवेल, तो इतना आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्स पर आ जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया खजुराहो के मंदिर किस धर्म से संबंधित है। जो खजुराहो में काफ़ी सारे मंदिर बने हुए हैं तो वो किस धर्म से संबंधित है, आइए देख लेते हैं। क्या हिंदू धर्म से संबंधित है, जैन धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म से संबंधित है, या फिर सभी धर्मों से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सी का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। खजुराहो के जो मंदिर है वो हिंदू, जैन और बौद्ध तीनों धर्मों से संबंधित है। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम जानकारी लेते हैं। खजुराहो में जो स्मारक समूह बने हुए हैं, जो मंदिरों के समूह बने हुए हैं, वो हिंदू, जैन और बौद्ध धर्म के स्मारकों के समूह हैं। और इसके जिसके स्मारक भारतीय राज्य, और ये कहाँ पे रिलेटेड है, भारत के राज्य जो मध्य प्रदेश है उस राज्य के अंदर छतरपुर क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। मतलब मध्य प्रदेश के जो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये देखने को आपको मिल जाएंगे। तो खजुर खजुराहो के मंदिर कहाँ पर है, मध्य प्रदेश के अंदर खजुर उसमें है, छतरपुर के अंदर आपको ये खजुराहो के मंदिर मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन पर।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया है, यहाँ पे देख लीजिएगा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर अवस्थित है। तो I hope आपको पता होना चाहिए दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर अवस्थित है। तो आइए इसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए में कहा गया क्या माउंट आबू में अवस्थित है, पुरी में अवस्थित है, कांची में अवस्थित है या फिर केरल में अवस्थित है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर है ये माउंट आबू में अवस्थित है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर है या फिर देलवाड़ा मंदिर इसको बोला जाता है, ये पांच मंदिरों का समूह है। इसके अंदर पांच मंदिर इकट्ठे हैं, मतलब जो दिलवाड़ा का मंदिर है इसके अंदर पांच मंदिर आपको मिलेंगे। और ये कहाँ पर अवस्थित है? ये राजस्थान के सिरोही जिलों जिले जिले के माउंट आबू नगर में अवस्थित है। तो कहाँ पे अवस्थित है? राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में अवस्थित है। और जो इसका निर्माण था, दिलवाड़ा के मंदिर का निर्माण था, इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया किसके द्वारा करवाया गया था? गुजरात के जो चालुक्य सोलंकी शासक थे भीमदेव प्रथम के सामंत मंत्री थे जिन जिनके विमल शाह ने करवाया था। तो इतना आपको याद रखना है। ऑप्शन में कुछ भी दिया हो, गुजरात के सोलंकी राजा भीमदेव भीमदेव मिले तो आपको भीमदेव लगाना है, या फिर उनके सामंत जो मंत्री थे विमल शाह, तो दोनों में से कोई भी एक मिलेगा आपको, दोनों नहीं मिलेंगे। वैसे इसका जो आंसर होगा वो विमल शाह ने इसका जो वो था करवाया था राजा के कहने पर। तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? ये है माउंट आबू के अंदर। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर एट पर। तो क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया माउंट आबू स्थित देलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? अभी हमने ऊपर डिस्कस किया है, तो बताइए किसके द्वारा करवाया गया निर्माण? विमल शाह के द्वारा करवाया गया है, भीम शाह के द्वारा करवाया गया है, तेजपाल के द्वारा करवाया गया है या फिर वस्तुपाल के द्वारा करवाया गया है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण विमल शाह के द्वारा करवाया गया। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर नाइन पर। जो क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया श्रवण बेलगोला कहाँ पर अवस्थित है, ये हमसे पूछा गया है। तो आइए इसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, क्या ये तमिलनाडु में अवस्थित है, क्या ये कर्नाटक में अवस्थित है, क्या ये केरल में अवस्थित है या फिर कांचीपुरम में अवस्थित है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो है श्रवण बेलगोला कर्नाटक में अवस्थित है। आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम जानकारी ले लेते हैं। जो दक्षिण भारत है हमारा, जो साउदर्न हेमिस्फीयर है, दक्षिण भारत का सबसे आधुनिक दर्शनीय जो जैन तीर्थ स्थल है वही श्रवण बेलगोला को माना जाता है। मतलब जैन जैन लोग, जैन जैन तीर्थ यात्रियों का जो भी पवित्र स्थल है दक्षिण में, वो श्रवण बेलगोला को माना जाता है। और यह यहाँ मतलब जो श्रवण बेलगोला है यहाँ पर बाहुबली की सत्तावन फीट ऊंची विशाल प्रतिमा के लिए प्रसिद्ध है। यह क्यों प्रसिद्ध है श्रवण बेलगोला? क्योंकि यहाँ पर भगवान बाहुबली की सत्तावन फीट ऊंची विशाल प्रति, प्रतिमा लगाई गई है, जो दुनिया की सबसे ऊंची एकाश्म पत्थर की मूर्ति है और यह एक ग्रेनाइट शिलाखंड से बनी हुई है। इतना आपको यहाँ पे भगवान बाहुबली और श्रवण बेलगोला के बारे में याद रखना है। मतलब श्रवण बेलगोला क्यों अवस्थित है? भगवान बाहुबली के लिए अवस्थित है और भगवान बाहुबली की सत्तावन फीट ऊंची इमारत यहाँ पर लगाई गई है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हम देख लेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभ देव किसके पुत्र माने जाते हैं? तो जो प्रथम जैन तीर्थंकर थे ऋषभ देव थे, इनको आदि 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 उसके नाम से भी जाना जाता है। और ये यही जैन धर्म के जो उद, उदर्भ भाव माने जाते हैं, मतलब जैन तीर्थंकर तीर्थंकर जो जैन धर्म था, इन्हीं इन्हीं के द्वारा स्थापना की गई थी। और तो इनके पुत्र कौन माने जाते हैं, आइए देख लेते हैं। क्या राहुल इनके पुत्र थे? ऋषभ देव के पुत्र कौन थे, आइए देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए में कहा गया राहुल राहुल माने जाते हैं। और हम उसके बाद देख लेते हैं क्या सिद्धार्थ इनके पुत्र थे, देवपाल थे या फिर बाहुबली थे। तो क्वेश्चन नंबर जो टेन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये बाहुबली इनके पुत्र माने जाते हैं ऋषभ देव भगवान के, मतलब ऋषभ देव तीर्थंकर के। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम ग्यारह ग्यारहवें क्वेश्चन पर आ जाएंगे। तो ग्यारहवें क्वेश्चन में कहा गया महामस्ताभिषेक किस धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है? तो महा महामस्ताभिषेक एक उत्सव मनाया जाता है, तो यह किस धर्म से अवस्थित है? तो आइए देख लेते हैं, क्या ये बौद्ध धर्म से अवस्थित है, मतलब बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है, ईसाई धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है या फिर जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है महामस्ताभिषेक। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम जानकारी ले लेते हैं। जो ये महामस्ताभिषेक उत्सव है ये किसकी याद में बनाया जाता है? तो ये भगवान बाहुबली की मूर्ति के अभिषेक के उपलक्ष्य में बनाया जाता है। जो भगवान बाहुबली अभी हमने ऊपर भी डिस्कस किया है, ये ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं। तो इन्हीं की मूर्ति के अभिषेक में ये जो महामस्ताभिषेक उत्सव है वो मनाया जाता है। जो पहले तीर्थंकर ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं, ये हमने डिस्कस कर लिया। और जो यह उत्सव है वो प्रत्येक बारह साल के बाद मनाया जाता है। इतना आपको ये महामस्ताभिषेक और भगवान बाहुबली के बारे में याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को यहाँ पे देख लेते हैं हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा गया महामस्ताभिषेक जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है, यह कितने वर्षों पश्चात बनाया जाता है? तो हमने अभी अभी डिस्कस किया है। तो महामस्ताभिषेक भगवान बाहुबली के राज्य मतलब अभिषेक मूर्ति के लिए मनाया जाता है और ये प्रत्येक बारह साल के बाद मनाया जाता है। तो आइए देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए में चौदह वर्ष, ऑप्शन बी में दस वर्ष, ऑप्शन सी में पंद्रह वर्ष और ऑप्शन डी में बारह वर्ष। यही इसका उत्तर है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो महामस्ताभिषेक जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव कितने सालों बाद मनाया जाता है? तो ये बारह वर्ष के बाद मनाया जाता है। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देख लेते हैं। थर्टीन में कहा गया है प्रभास गिरी उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित जैन तीर्थ स्थल है। यह तीर्थ स्थल किस तीर्थंकर से संबंधित है, ऐसा हमसे पूछा गया है। तो आइए हम जानकारी ले लेते हैं इसके बारे में। तो पहले तो आपको ये याद रखना है, जो प्रभास गिरी उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित एक जैन तीर्थ स्थल है। जो प्रभास गिरी है वो क्या है, एक तीर्थ स्थल है। किससे संबंधित है, जैन जैन धर्मियों, जैन तीर्थ तीर्थंकरों से संबंधित है। कहाँ पे अवस्थित है, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में अवस्थित है। इतना आपको याद रखना है। अब पूछा गया यह तीर्थ स्थल है जो किस तीर्थंकर से संबंधित है, तो आइए देख लेते हैं। क्या ये संभवनाथ से संबंधित है, क्या ये सुपार्श्वनाथ से संबंधित है, क्या चंद्र प्रभु से संबंधित है, या फिर पद्म प्रभु से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये पद्म प्रभु से संबंधित है। जो प्रभासगिरी कौशाम्बी में स्थित जैन तीर्थ स्थल है, ये पद्म प्रभु से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। यहाँ पे देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया है जैन धर्म का कोड सिद्धांत एवं दर्शन क्या है। जो जैन धर्म का कोड सिद्धांत है, मतलब किस पर इसमें फोकस किया गया है जैन धर्म के अंदर, वो पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं दर्शन क्या है। अनेकांतवाद है, स्थिरतावाद है, साम्यवाद है, या फिर निरंकुश निरंकुशवाद है। तो जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये अनेकांतवाद है। जैन धर्म का जो कोड सिद्धांत एवं दर्शन है वो अनेकांतवाद है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में। फिफ्टीन में पूछा गया है प्रारंभिक धार्मिक जैन साहित्य प्राकृतिक की विशिष्ट शाखा डैश में लिखा गया है। जो प्रारंभिक धार्मिक जैन साहित्य है वो प्राकृतिक की विशिष्ट शाखा है और यह किस में लिखा गया है, तो यह अर्धमागधी में लिखा गया है। नीचे ऑप्शन देख लेते हैं हम, मैथिली भाषा में लिखा गया है, देवनागरी में लिखा गया है, या फिर मागधी भाषा में लिखा गया है। तो क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये अर्धमागधी भाषा में लिखा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को हम रीड कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहा गया भागवत धर्म से वैष्णव धर्म का विकास हुआ है। यहाँ पे देख लीजिएगा, भागवत जो धर्म था उससे वैष्णव धर्म का विकास हुआ है। भागवत धर्म का प्रवर्तक किसे माना जाता है ये पूछा गया है। क्या भागवत धर्म का जो प्रवर्तक है वो शिव भगवान को माना जाता है, विष्णु भगवान को माना जाता है, ब्रह्मा भगवान को माना जाता है, या फिर श्री कृष्ण को माना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो श्री कृष्ण को माना जाता है भागवत धर्म का प्रवर्तक या फिर भगवत धर्म का संस्थापक भी बोल सकते हैं। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। वैष्णव धर्म के बारे में <clears throat> जो जानकारी हमें कहाँ से मिलती है वो उपनिषदों से मिलती है। वैष्णव धर्म के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? उपनिषदों से मिलती है। और जो इसका विकास था, मतलब भागवत धर्म से हुआ है, मतलब जो वैष्णव धर्म का विकास था वो भागवत धर्म से हुआ है। वैष्णव धर्म धर्म के जो प्रवर्तक हैं वो कृष्ण थे, ऐसा हमें यहाँ पे भी लिखा भी हुआ है। जो वृषण कबीले के थे, किस कबीले के थे? वृषण कबीले के थे। और, और जिनका निवास कहाँ पे था? मथुरा में इनका निवास था। तो इतनी जानकारी आपको भागवत धर्म आ, मतलब जो है वैष्णव धर्म के बारे में जाननी है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number D Shri Krishna. Next हम देख लेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा गया है किस उपनिषद में श्री श्री कृष्ण को देवकी पुत्र कहा गया है? तो किस उपनिषद में कहा गया है श्री कृष्ण को देवकी पुत्र? आइए देख लेते हैं। ईशावास्योपनिषद में कहा गया है, छांदोग्य उपनिषद में कहा गया है, कैनोपनिषद में कहा गया है, या फिर प्रश्नोपनिषद में कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये छांदोग्य उपनिषद में कहा गया है, भगवान श्री कृष्ण को देवी की पुत्र कहा गया है छांदोग्य उपनिषद में। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर एटीन पर। तो क्वेश्चन नंबर एटीन को यहाँ पे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन में कहा गया है ऋग्वेद में विष्णु का उल्लेख किस देवता के रूप में हुआ है? तो यहाँ पे पूछा गया है ऋग्वेद जो वेद था, प्रथम वेद था ये, इसमें विष्णु का उल्लेख किस देवता के रूप में हुआ है? पाताल के देवता के रूप में हुआ है, आकाश के देवता के रूप में हुआ है, धरती के देवता के रूप में हुआ है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एटीन है जो उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये आकाश के देवता के रूप में माने जाते थे। जो ऋग्वेद था उसमें विष्णु का उल्लेख, विष्णु भगवान का उल्लेख किसमें हुआ है? आकाश के देवता के रूप में हुआ है। क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहा गया उत्तर वैदिक काल में तीन प्रमुख देवता कौन से थे? जो उत्तर वैदिक काल मतलब पहले ऋग्वेद आया, ऐसे चार वेद आए, चार वेद के बाद स्तर गिरता गया और उसके बाद वैदिक काल आया। वैदिक काल के बाद सबसे उत्तर वैदिक काल आया जिसमें महिलाओं की दशा और भी खराब हो गई। तो पूछा गया कि उत्तर वैदिक काल में तीन प्रमुख देवता कौन से होते थे? तो शिव होते थे, विष्णु होते थे, प्रजापति होते थे, या फिर सभी होते। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जो ये शिव भगवान थे, विष्णु भगवान थे और प्रजापति थे, तो ये इन भगवानों का जो उद्भव हुआ, मतलब कब से लोग जानने लगे, तो उत्तर वैदिक काल से जानने लगे, क्योंकि जो ऋग्वैदिक काल था उसमें लोग सिर्फ इंद्र की उपासना करते थे। इंद्र भगवान सबसे ज़्यादा उस समय फेमस होते थे, ऐसा आप मान सकते हैं। ऋग्वेद में किस भगवान का बोलबाला होता था, तो इंद्र भगवान का बोलबाला होता था, और जो दूसरे नंबर पर भगवान आते थे वो सूर्य भगवान आते थे। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया है यूनानी राजदूत मेगास्थनीज के अनुसार मथुरा के लोग किसके उपासक थे? तो ये यूनानी राजदूत थे मेगास्थनीज, इनकी पुस्तक भी आई थी इंडिका, और इसके अनुसार, इनके अनुसार मथुरा के लोग किसके उपासक थे? तो श्री कृष्ण के उपासक थे। ऑप्शन देख लेते हैं आगे, शिव के उपासक थे, विष्णु के उपासक थे या फिर लक्ष्मी के उपासक थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तो ये श्री कृष्ण के उपासक थे। तो यहाँ पे देख लीजिएगा यूनानी राजदूत मेगा मेगानस मेगास्थनीज के अनुसार मथुरा के जो लोग थे वो श्री कृष्ण के उपासक थे। आइए थोड़ा सा इसके बारे में हम जान लेते हैं। यूनानी देवता जो, माफ़ कीजिएगा, जो मेगास्थनीज था यूनानी राजदूत था और यह किसके दरबार में आया था? तो यह भारत में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। जो मेगास्थनीज था यह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। नेक्स्ट देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में कहा गया हेराक्लीज का किस देवता से संबंध है? तो हेराक्लीज एक देवता होते थे, तो इनका संबंध किस देवता से संबंध है? क्या ब्रह्मा से संबंध है, नारद से संबंध है, यम से संबंधित है या फिर श्री कृष्ण से संबंध है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये क्वेश्चन नंबर डी हो जाएगा, श्री कृष्ण से संबंधित है। हेराक्लीज देवता का संबंध श्री कृष्ण से रिलेटेड है। आइए इसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। जो ये हेराक्लीज जो देवता थे ये यूनान के देवता थे और हिंदू देवता का श्री कृष्ण को एक ही माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यूनानी देवता हेराक्लीज और हिंदू देवता श्री कृष्ण दोनों एक ही थे, ऐसा पुरानी जो दंत कथाएं हैं वो बताती हमें। भारत में यूनानी राजदूत आए थे जो मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, तो उन्होंने बताया है कि यूनान तक लेकर, मतलब भारत से लेकर यूनान तक वह गए थे और वहाँ की स्थानीय भाषा में श्री कृष्ण को ही हेराक्लीज नाम दिया गया है, ऐसा उन्होंने बताया है। मतलब जो उनकी दंत कथाएं हैं उनमें ऐसा लिखा गया है। इस तरह से यूनानी जो देवता हेराक्लीज थे वो यूनानी पुराण पुरानी कथाओं का हिस्सा बन गए। तो इतनी जानकारी आपको हेराक्लीज भगवान के बारे में जानकारी लेनी है और ये यूनान के देवता थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहा गया है प्रथम उपलब्ध प्रस्तर स्मारक विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ किस धर्म से संबंधित है? ये पूछा गया है। जो विदिशा में बेसनगर है वहाँ का जो गरुड़ स्तंभ है वो किस धर्म से संबंधित है? क्या ईसाई धर्म से संबंधित है, शैव धर्म से संबंधित है, भागवत धर्म से संबंधित है या फिर जैन धर्म से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये भागवत धर्म से संबंधित है विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं।
तो ये जो इसका निर्माण था, जो ये बेसनगर का गरुड़ का स्तंभ था, ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये यूनानी राजदूत जो हेलियोडोरस था उन्होंने इसका निर्माण करवाया था और इस स्तंभ को एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया था। मतलब एक ही पत्थर जो सिंगल पत्थर होता है उसको काट कर ही इस विदिशा बेसनगर का जो गरुड़ स्तंभ है इसका निर्माण करवाया गया था और ऐतिहासिक दृष्टि से इसे बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस स्तंभ पर, मतलब जो ये गरुड़ स्तंभ है, इस स्तंभ पर, इस स्तंभ पर पाली भाषा में ब्रह्म लिपि का प्रयोग करते हुए अभिलेख मिलता है। मतलब जो इसमें लिखा गया वो पाली भाषा में ब्रह्म लिपि का उपयोग करके लिखा गया है। तो ये किसके द्वारा बनाया गया था? जो विदिशा का विदिशा का बेसनगर है, ये हेलियोडोरस के द्वारा गरुड़ स्तंभ बनाया गया था और ये भागवत धर्म से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हम देख लेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में जो लिखा गया है तक्षशिला के बारे में यहाँ पे हमसे जिक्र किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को हम देख लेंगे। तक्षशिला के यवन राजदूत हेलियोडोरस ने किस धर्म को ग्रहण किया था, ऐसा यहाँ पे पूछा गया है। जो यवन राजदूत थे हेलियोडोरस, उन्होंने किस धर्म को ग्रहण किया था? तो क्या भागवत धर्म को ग्रहण किया था, ईसाई धर्म को ग्रहण किया था, शैव धर्म को किया था या फिर वैष्णव धर्म को किया था? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो तक्षशिला के यवन राजदूत थे हेलियोडोरस, इन्होंने भागवत धर्म को यहाँ पे ग्रहण किया था। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में कहा गया है विष्णु का वाहन गरुड़ किन शासकों का राजचिन्ह था? जो विष्णु का वाहन मानते हैं गरुड़ है, वो किन शासकों का राजचिन्ह था? किन किन राजाओं ने उस गरुड़ को अपना जो राजचिन्ह था वो बनाया था? कुषाण शासकों ने बनाया था, गुप्त शासकों ने बनाया था, मौर्य शासकों ने बनाया था या फिर हर्यक शासक शासकों ने करवाया था? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये गुप्त शासकों ने जो गरुड़ वाहन था भगवान विष्णु का, उनका जो राजचिन्ह था वो गुप्त शासकों का होता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी five और आज का लास्ट क्वेश्चन, दिल्ली के लौह स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो I hope आपको पता होगा, क्या चंद्रगुप्त द्वितीय ने करवाया था? नेक्स्ट देख लेते हैं हम, क्या चंद्रगुप्त प्रथम ने करवाया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था या फिर अशोक ने करवाया था? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा ये निर्माण करवाया गया था। दिल्ली के लौह स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा करवाया गया था। आइए थोड़ी सी इसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। जो दिल्ली का लौह स्तंभ है वो दिल्ली में कुतुब मीनार के निकट स्थित है। मतलब जो दिल्ली का लौह स्तंभ है वो कहाँ पे अवस्थित है? दिल्ली का जो कुतुब मीनार है उसी के आसपास ये स्थित है। और कथित कथित रूप से चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने इसका निर्माण करवाया था। इस स्तंभ की ऊंचाई लगभग सात मीटर है और पहले हिंदू व जैन धर्म का एक भाग था। ये ऐसा बोला जाता है कि यह एक पहले हिंदू और जो जैन धर्म का एक ही भाग था। तेरहवीं सदी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की स्थापना की और लौह स्तंभ में लोहे की मात्रा करीब अट्ठानवे प्रतिशत है और अभी तक इसमें जंग नहीं लगा है। तो देख सकते हैं कि ये कितनी कलाकृति का नमूना है जिसमें अभी तक जंग नहीं लगा है और इसमें अट्ठानवे प्रतिशत लोहे की मात्रा है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है।
कुतुब मीनार के आसपास ही है ये लौह स्तंभ, और जो कुतुब मीनार है उसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की गई थी। इतनी जानकारी आपको क्वेश्चन नंबर 25 में याद रखनी है। दिल्ली का लौह स्तंभ किसने बनवाया था? तो ये चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा ये बनवाया गया था। तो ये जानकारी रखना है, ये 25 क्वेश्चन थे। तो आई होप आपको वीडियो लेक्चर अच्छे लग रहे होंगे। अगर अच्छे लग रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, या जिस भी ग्रुप में आप, आप ऐड हैं तो आप प्लीज़, आपको सिर्फ इतना काम करना है, इस वीडियो सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी बच्चों को इसका लाभ मिल सके। और आपका कोई भी डाउट है, क्वेरी, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर पर्सनली आप हमसे चैट या फिर टॉक करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा Facebook Page का लिंक मिल जाएगा, वो कनेक्ट करके आप हमसे डायरेक्ट चैट या फिर बात कर सकते हैं। और ये आज ग्यारहवां भाग था एंशिएंट हिस्ट्री का। ऐसे ही रोज़ रात को आठ बजे आपको ये वीडियो वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, और वीडियो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ यहाँ पर बता दिया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।